मैं जगित गुरु रामानुजाचारी स्वामी स्रीधराचारी जी रक्षा बंदन इस बार कब है कब मनाए जाएगा कि इस तरह से मनाए जाएगा क्या विशेश और खास होगा भारत वर्ष रिशियों की परंपरा का देश है आध्यात्मिक महोसबों में स्रावनी रख्या बंधन का अपना महत्व है हमारे हाँ देवतरपन रिशितरपन और पित्रितरपन की परंपरा है स्रावनी के उपकर्म में जिन ब्राह्मनों का छत्रियों का वैस्य सूद्रों का एक सामूहिक यह स्रावनी सत्कर्म पार्याण जनों का महोसब है स्रावन, सुकलपक्ष, पुर्णिमा, 30 अगस्त को भी है और 31 अगस्त को भी है 30 अगस्त को रात में आठ वजे तक भद्रा है आठ से साढ़े आठ के बीच में राखी बंधन किया जा सकता है और 31 को सुबह 7.40 तक पुर्णिमा है जबकि 7.40 के बीच में रख्षा बंधन किया जा सकता है स्रावनी उपकर्म की बात है तो स्रावनी उपकर्म में 30 तारीक को साम को आठ वजे तक भद्रा है इसलिए भद्रा के बीच में भी बैदिक रीति का पालन किया करना चाहिए इसलिए 30 तारीक को 10 वजे के लगवग पुर्णिमा का आगमन हो रहा है इसलिए हिंदू धर्म में गंगा असनान का और तीर्थ मेवास करने का 30 तारीक को विधान है इसलिए 30 तारीक को ही स्रावनी सतकर्म पारान जनों के लिए स्रेयस्कर है स्रेश्ट है सर्वोत्तम रात में भी राखी मनाई जा सकती है सूर्यास्त के बाद भद्रा जब न रहे तो राखी वंधन किया जा सकता है 30 तारीक को है और दूसरे दिन साड़ी साथ बजे तक है नहीं मध्यरात्री कोई रात में और कुछ नहीं है नहीं पंडित ब्रजेंद मिश्र जोतिशाचारी प्रयाव राच तीस अगस्त को प्रातर दस बज़ करके अठावन मिनट से पोने मां शुरू हो रही है करके अगले दिन प्रातर साथ बज़ करके पांच बनित के बीच में कभी भी राखी बंदी जा सकती है जो हमें सुलवता से समय मिल जाए इस बीच में कभीकभी कुछ लोगं को संकाय होती है कि अगर हम किसी वज़ें से तीस को ही राखी बांदे तब कब बांदे और रात में हमें नो बजे के बाद किस्वधा नहीं हो रही है तो दस बज करके अठावन मिनट से दो घंटे छोड़कर की यानि भद्रा का मुख छोड़कर के वो राखी बांद सकते हैं